आया पुलिंद राज, जा भूमि बुंदेलखंड जो तुम देख रहे ना, वहां के मालिक हैंगे हम। और अपने जियत जियत काऊ को इतने नहीं आंदे, समझ रहे? जाओ एकलव्य से कह दो हम वहां की पराधीनता स्वीकार नहीं कर रहे, लड़े वहां से हम, और जब तक लड़े जब तक हमारे जान में जान है। जाके कह दो बासे कि पुलिंद राज हार मानने के लाने नहीं पैदा भाव, जीतवे के लाने पैदा भाव है।
तो सर बहुत बहुत स्वागत है Troopel.com पर आपका।
धन्यवाद, धन्यवाद।
सर हम आपको बता दें, ये बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए हमने इस चैनल का जो है इजाद किया है troopel Bundelkhand, और ये जो है वहाँ के जितने भी क्षेत्रीय कलाकार हैं और जो इंटरनेशनल लेवल तक पहुंचे और तमाम चीजें जो हम कवर कर सकते हैं वो सारी चीजें हम कवर कर रहे हैं चैनल के माध्यम से, और कोशिश कर रहे हैं कि लोग जो है थोड़ा बहुत उन चीजों से जुड़े जो शायद भुला दी जाती हैं बहुत जल्दी।
जी,
और तो बस इसी क्रम में हम चाहते हैं कि आपके साथ एक सेशन रखें। तो सर सबसे पहले तो स्वागत, और स्वागत के साथ मैं कहना चाहूंगा आपको नव वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आपको भी नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामना, बधाई, और बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग।
जी सर। सर कैसा चल रहा है अभी पूरा, अगर हम बात करें सिस्टम की, 2020 कैसा गुजरा और नए साल से क्या उम्मीदें रखते हैं?
देखिए 2020 जो है, क्योंकि मैं सकारात्मक सोच का व्यक्ति हूँ, तो मैं तो कहूँगा
जी
जो हुआ है अच्छा ही हुआ है और आगे भी अच्छा ही होगा। और क्योंकि हम लोग एक आपदा से निकलकर बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं और आपदा के दौरान एक चिंतन का अवसर हर किसी को मिला।
बिल्कुल।
मैंने भी अमेज़न में 8 किताबें जो मेरे नाटक वगैरह लिख के मैं रखा हुआ था, उसको मैंने ई बुक बना के प्रकाशित किया। फिर इसी दौरान मैंने एडिटिंग का भी कार्य किया और बहुत सारे छोटे-छोटे वीडियो बुंदेलखंड से संबंधित बनाने का प्रयास किया।
वाह। जी
और जाते-जाते साल में ही हमारी एक कॉमेडी सीरीज सब झोल झाल है, वो भी प्रसारित हुई, जिसकी शूटिंग हम लोगों ने होशंगाबाद में की थी और बहुत अच्छी सीरीज है, व्यंग्यात्मक है।
जी
इसमें इसका लेखन जो है डॉक्टर गोपाल नारायण आवटे जी ने किया, जो बहुत ही बड़े राइटर हैं। और ये अफसोस की बात है, वो
जी
पिछले दिनों इसी महामारी का शिकार हुए, दिवंगत हो गए, उनको मैं श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ। पेपटेक टाइम, ईशान, खबरम और दखल न्यूज। और जाते जाते साल अभी पिछले महीने में हिंदी फीचर फिल्म गुठली, जिसके निर्देशक हैं इशरत आर खान, जिन्होंने welcome और ड्रीम गर्ल, उसमें एसोसिएट डायरेक्टर है, आप उनकी पहली फिल्म है।
जी। जी।
यूबी के सम्राट जी ने किया है। अब मुख्य किरदार है, मतलब 29 तक और बहुत अच्छी शूटिंग रही और एक बहुत ही अच्छे विषय के साथ ये जाता जाता जो साल था, मतलब मुझे एक बहुत अच्छी चीज दे के गया।
जी।
एक सिनेमा, ऐसा सार्थक सिनेमा जो एक अच्छी बात जनता के बीच लेकर आएगा गुठली के माध्यम से। संजय मिश्रा जी इसमें मुख्य भूमिका में है।
गुठली के माध्यम से।
कल्याण, हाँ जी हाँ। तो जाते जाते के साथ जो 2020 था, कह सकते हैं कि बहुत कुछ सीखने का वर्ष रहा और उपलब्धि का भी वर्ष कह सकते हैं। जाते जाते जो ये मुझे गुठली नामक फिल्म मिली है और पहली बार मैं मुख्य खलनायक के रूप में इसमें कार्य कर रहा हूँ और इशरत खान साहब ने अवसर दिया है और मेरे लिए सौभाग्य की बात है।
वाह!
2021
बिल्कुल सर।
है और क्योंकि हमारे bundelkhand में कहावत है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो मन अच्छा कठौती में, जैसे मन चंगा तो कठौती में गंगा।
जी। गंगा, कटौती में गंगा।
सकारात्मक हम लोग चल रहे हैं, सब कुछ अच्छा ही होगा ये मान के चल रहे हैं। और कभी कभी आपदाएं आ जाती हैं, क्योंकि हम लोग प्राप्त व्यक्ति तो है नहीं कि सुख दुख तो आते जाते भाग लेखना मानो, क्यों बनते हो अज्ञानी तुम, कर्म ज्ञान को पहचानो।
बिल्कुल।
तो सुख दुख का जो पलड़ा होता है वो आता जाता रहता है, जो हमारे हाथ में नहीं है।
वाह!
हमारे हाथ में है और हरकत से ही बरकत है। हिले रोजी बहाने मौत, जब हम हिलेंगे डुलेंगे तो रोजी रोटी आएगी और मौत का बहाना होता है। जी।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात सर आपने कही और मैं शुभकामनाएँ देता हूँ आपको गुठली और आपकी खलनायक की भूमिका के लिए कि जो है बहुत अच्छा लोग उसको पसंद करें। सर आपने एक बात कही कि जो है अच्छा गुज़रा साल और मैं ओवरऑल अगर कलाकारों की बात करूँ, तो उन सभी कलाकारों के लिहाज़ से आप क्या समझते हैं जो क्षेत्रीय कलाकार हैं? क्योंकि सबको कहीं न कहीं एक माध्यम मिला कि वो अपना जो अभी तक ऑनलाइन नहीं आ पा रहे थे या ऐसे किसी प्लेटफ़ॉर्म पे नहीं अपने आप को शो कर पा रहे थे, उन्होंने भी एक ज़रिया मिला उनको, मौका मिला। उन क्या समझते हैं आप?
नहीं, वो मैंने जो पहले भी बात कही है कि ये व्यक्ति के ऊपर निर्भर करता है। जैसे कि पुरानी ही कहावत है, कोई किसी को नहीं बढ़ाता, अंदर उसके अंदर की जो आग होती है उसको वो बढ़ाती है।
जी।
जब आप जिज्ञासा होती है तो आप सीखते हैं। तो अभी जो कालक्रम गुजरा है, जैसे जूम मुझे भी नहीं आता था, गूगल मीट मुझे भी नहीं आता था, जैसे ही आवश्यकता हमने सीखा तो बहुत सारे लोगों ने इसे सीखने का प्रयास किया।
जी। जी।
हमने भी बुंदेलखंड फिल्म उद्योग के नाम से एक पेज बनाया और पेज में लगभग हम 150 हमारे जो बुंदेलखंड के लोग हैं, जो बॉम्बे में भी काम कर रहे हैं, विदेश में भी हैं, और जो नए लोग हैं उनको भी जोड़ा। तो बहुत से लोगों को लाइव आना आता नहीं था, लेकिन ये सीखने का क्रम चला, बहुत से लोग सीखे।
हुँ, हुँ।
तो ये जो
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
टेक्नोलॉजी जो आई है उसको सीखने का लोगों ने प्रयास किया है, आवश्यकता ही सिखाती है। जब व्यक्ति तो मानना है कि वो विरोधी हो जाता है, लेकिन जब वो सीखने लगता है तो उसका फिर वो उसी के साथ चलने लगता है।
आविष्कार की जननी है, बिल्कुल।
तो हमारे जो क्षेत्रीय कलाकार हैं उन्होंने इस विधा का सदुपयोग किया है और जिसके पास जो जैसी प्रतिभा थी वो उसको लेकर आए और लोगों ने उससे सराहा भी है।
हुँ।
जैसे मैंने भी एक लघु फिल्म बनाई थी भड़ास,
सराहा है।
दो पात्री थी, अनमोल रत्न बनाई कि हम लोग वहां से वो देवदत्त बुधौलिया शूट करके भेज दिए, यहाँ से मैंने शूट कर लिया, दतिया से किसी ने अपना किरदार शूट कर लिया, फिर हमने उसको जोड़ दिया।
अच्छा।
और अगर कोई पात्र नहीं मिल रहा है तो हमने डबल रोल कर लिया।
हुँ, हुँ।
दाढ़ी बढ़ गई थी तो दाढ़ी बढ़ी हुई दाढ़ी का एक किरदार कर लिया, फिर दाढ़ी साफ करके किरदार कर लिया।
हुँ, हुँ।
तो इस तरह नए प्रयोग जो है
अच्छा, दाढ़ी कटा कर ली। <chuckles>
और सीधी बातचीत तो क्योंकि होता है परफॉर्मेंस में क्या होता है, लोग मिल जाते हैं, ताली बजती है तो लगता है हमने अच्छा संवाद बोला है, लेकिन वहां से तो बस कमेंट्स के माध्यम से या माध्यम से ही लोग बता सकते थे कि आपने बहुत अच्छा किया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
मुझे तो भड़ास के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड भी दिया एक फिल्म फेस्टिवल में। तो सराहा तो गया है, हर कलाकार को सराहा गया है जिस स्तर पे काम किया।
वाह!
बिल्कुल, तो कहीं न कहीं जो है नए मौकों का, नए आविष्कार करने का और जैसा कि कहा जाता है कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है, तो आवश्यकता पड़ी तो सबने अपने-अपने भीतर कुछ ना कुछ इनोवेशन ज़रूर किया और सबको उसका कहीं न कहीं लाभ भी हुआ, फ़ायदा भी लोगों ने उठाया। सीख मिली कि आगे अब कैसे किस तरीके से हमें चलना चाहिए, अपने आप को थोड़ा मॉडरेट करना ही शायद समय के साथ चलना ही वो ज़रूरत का बात है। सर अच्छा, आपने लंबा समय मुंबई में भी बिताया है, एक सवाल हमेशा जो क्षेत्र के कलाकार रहते हैं और जो छोटा-छोटा अपना अब तो बहुत सा जब से डिजिटली हम भारत की बात कर रहे हैं, तब से बहुत से लोग ऐसे यूट्यूब और चैनल्स वगैरह बना के काम करना शुरू कर चुके हैं। लेकिन बावजूद उसके एक शिकायत रहती है कि बम्बई सबके लिए नहीं है और ख़ास तौर से ऐसी छोटी जगहों से जाके वहाँ पे अपना मुकाम बनाना, हासिल करना, कुछ करके दिखा पाना बहुत मुश्किल है। आप इस पर क्या समझते हैं? क्यों मुश्किल होता है या फिर ऐसा क्या है जो पीछे रह जाता है?
मेरा तो एक सूत्र वाक्य रहा है शुरू से ही, क्योंकि जब अच्छी संगत होती है तो अच्छी रंगत होती है। तो किसी ने कहा था सफल व्यक्ति के पास समय नहीं है कि वो आपको सलाह दे, और असफल व्यक्ति राई का पहाड़ बना देता है। तो अगर असफल व्यक्ति से कोई सलाह मांगे तो ऐसी सलाह दे देगा कि आप डर जाएंगे।
बिल्कुल।
तो जो एक डर होता है और डर के आगे जीत, तो बहुत से लोग डर जाते हैं तो मर जाते हैं, और जो आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल। Yes sir.
तो मेरा ये मानना है कि जिसकी जो जिज्ञासा हो तो वो जिज्ञासा के लिए वो किन लोगों से मिले ये महत्वपूर्ण है। अच्छे लोगों से मिलेगा तो अच्छी सलाह मिलेगी, बुरे लोगों से मिलेगा तो बुरी, बुरी सलाह मिलेगी।
बिल्कुल।
तो क्योंकि मैं तो LLB की किया हूँ, उसके बाद भारतेंदु नाट्य अकादमी लखनऊ में 2 साल का डिप्लोमा किया, फिर उसी दौरान हम लोग को भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान पुणे भी भेजा गया, और 1 महीने के लिए NSD भी जाने का, राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय जाने का भी अवसर मिला।
वाह!
फिर जहां मैं नहीं जा पाया तो जैसे खैरागढ़ वहां पढ़ाने का अवसर मिला। तो मैंने ये देखा है कि जो हम सोचते हैं वो हमारे कहते हैं ना क्रियान्वित, जैसा खाए अन्न वैसा बने मन, तो क्रियान्वयन होने लगता है। इसीलिए जो लोग भी जाना चाहते हैं तो देखिए, जब आप अनुभव ही सिखाता है और अच्छी संगत से रंगत आती है।
मन, बिल्कुल सही बात। होने लग बिल्कुल।
आप सबसे महत्वपूर्ण है आप उठते कहाँ हैं, बैठते कहाँ हैं, किन लोगों से मिलते जुलते हैं, वो लोग आपको निर्मित करते हैं। जैसे कि मैं एक उदाहरण देना चाहूंगा कि मैं एक संगोष्ठी में था, दूसरे दिन मुझे जो है एक विद्यालय में बुलाया, तो मैंने यही कहा था कि आपके गुरुजी मुझे एक संगोष्ठी में मिले, उन्होंने कहा आप हमारे विद्यालय आइए व्याख्यान।
जी। हम्म।
अगर मैं मान लीजिए किसी गिरोह जेब कतरों के, वो मुझसे ये बोलते आइए एक जगह बढ़िया लोग आए हैं उनकी जेब काटते हैं, तो हम बैठे कहाँ थे ये महत्व।
हम्म। हम्म।
अगर हम अच्छी जगह बैठेंगे तो अच्छे विचारों के साथ आगे बढ़ेंगे, बुरी जगह बैठेंगे तो फिर कठिनाइयां तो होती जाती हैं। लेकिन मेरा तो यही कहना है कि मेरा तो एक ही फार्मूला है, अच्छी संगत से अच्छी रंगत और हरकत से बरकत। और हरकत कहाँ करें?
बिल्कुल
अच्छे लोग करें जो आपको ज्ञान दे सकते हैं, आपको अच्छी बातें बता सकते हैं। इसीलिए महत्वपूर्ण वो लोग होते हैं जो आपको सही दिशा।
बिल्कुल बिल्कुल। तो
तो मैंने आदरणीय राजा बुंदेला जी जो हमारे मार्गदर्शक हैं, उनकी संगत की। उन्होंने क्या है ना, बहुत अच्छी अच्छी कहानियां सुनाई हम लोगों को, प्रेरक कहानियां हैं जैसे।
जी।
तो जैसे कि आसिफ साहब का किस्सा सुनाते थे, एक ने कहा कि भाई, उनके असिस्टेंट ने कहा बंगला खरीद लो, तो बोले आए हम यहाँ बंगला खरीदने नहीं आए, अच्छी फिल्में बनाने आए हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे किस्से जैसे चमन बग्गा जी थे, रिचर्ड एटम्बरो के वो असिस्टेंट रहे, उनका सानिध्य मुझे मिला।
हम्म।
फिर मणि रत्नम सर का सानिध्य भी मुझे मिला, विशाल भारद्वाज जी का भी सानिध्य मुझे मिला, रोलैंड जेफी जो सिटी ऑफ जॉय के डायरेक्टर, उनका सानिध्य मुझे मिला।
हम्म। हम्म।
मेरा मतलब ये अच्छे लोगों का सानिध्य मिलता गया।
ओ।
तो नेगेटिविटी, क्योंकि मैं भी कोई देवता तो हूँ नहीं, मनुष्य हूँ, तो नेगेटिविटी कभी कभी थोड़ी बहुत आती है, लेकिन उसमें सकारात्मकता ज्यादा हावी हो जाती है। तो उसकी वजह से जो है आगे बढ़ने के रास्ते।
बिल्कुल सही बात।
इसीलिए मैं यही कहना चाहूंगा कि डरे नहीं। इसीलिए जो सूत्र वाक्य दीवालों में पहले लिखा रहता था, आपने देखा होगा, और हमारे जो है आदरणीय जो है, जो इसके ऑनर हैं अतुल जी, वो भी मैं तो उनके ऑफिस होके आया हूँ, सूत्र वाक्य वाले हैंड राइटिंग में वो लिख के जैसे कह लियो
जी। लिख के डेस्क पर रखते हैं।
लिख के वो छोटे छोटे स्टिकर जो बनाते हैं, वो वाकई बहुत प्रेरणा।
जी।
और मैं तो क्योंकि जब भी जाता हूँ दीवारें जरूर पढ़ता हूँ, दीवारों में जो चीजें लिखी होती है ना वो आपको इंस्पायर करती हैं, आगे बढ़ाने के लिए
इंस्पायर।
प्रेरणा देती हैं। तो इसीलिए सूत्र वाक्यों का उपयोग होता है।
बिल्कुल सही सर।
जैसे एक जगह मैंने पढ़ा था, मत पियो प्रशंसा का जहर वरना डुबो देगी।
आलोचनात्मक दृष्टि वालों के साथ भी आपको जुड़ना पड़ेगा।
बिल्कुल।
कभी-कभी बहुत अच्छे लोग होते हैं जो आपको टोक देते हैं, उनकी बात को भी आपको स्वीकार करना पड़ेगा। ऐसा नहीं, अंदर एक ललक होती है ना, खाली खाली घड़ा बना रहना ही व्यक्ति को आगे बढ़ाता है।
बिल्कुल सही बात है। तो बिल्कुल आपने बहुत पते की बात कही और नौजवानों के लिए ख़ास तौर से जो ये interview देखेंगे और जो नए कलाकार हैं, उनको कहीं न कहीं बहुत बड़ी सीख मिलेगी कि संगत का असर जो है, वो ही हमें आगे ले जाने के लिए और प्रेरणा देने के काम आता है। सर इसके अलावा अगर हम बात करें कि आगे की क्या प्लानिंग आप रखते हैं, चीज़ें बहुत ज़्यादा बदल गई हैं। अब हम जो थिएटर में तालियों की गूँज से अपनी फ़िल्मों का आनंद लिया करते थे, वो अब कहीं न कहीं कमेंट्स में तब्दील हो गया है। तो आगे की किस तरीके की प्लानिंग है, ओटीटी प्लेटफ़ॉर्म्स पर जमना है या फिर क्योंकि चीज़ें अब धीरे-धीरे नॉर्मल भी होती नज़र आ रही हैं, तो किस तरीके का आप देखते हैं आने वाला समय?
देखिए, मैं हैदराबाद गया था एक बार, तो मैंने आईमैक्स फॉर्मेट है सिनेमा का, जो 70 mm के आगे का फॉर्मेट था, वो हिंदुस्तान में उस समय 4 टॉकीज थे उस फॉर्मेट के। उसकी रील जो है, रील जो आम आम ऐसे घूमती थी, उसकी रील ऐसे घूमती है।
अच्छा।
हालांकि हाँ, उसकी इतनी चौड़ी होती है, तो वो फॉर्मेट में सिनेमा इंडिया में नहीं बन, लेकिन इंडिया में नहीं बनता था और ना बना है अब, क्योंकि अब डिजिटल युग आ गया। उस दिन मैंने सोचा कि जो सेलुलाइट का जो मोह है और वो खत्म नहीं हो सकता, इतना ह्यूज था वो, तो वो जो बड़े पर्दे का जो चस्का है वो कभी ना खत्म हुआ है ना होगा, मुझे जहां तक लगता है, क्योंकि वो बरकरार रहेगा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
क्योंकि हम भी जब बॉम्बे गए थे तो हमें वो सेलुलाइट खींच के लेके गया था, ना कि हमें वेब सीरीज खींच के लेके गई थी, ना कि हमें यूट्यूब खींच के लेके गया था।
बिल्कुल सही बात।
हमें जो बड़े पर्दे का मोह है, जो बड़ा पर्दा होता, बड़ा स्क्रीन, तो उसको तो खैर कोई पा नहीं सकता ना, वो दौर खत्म होगा, भले ही वो पर्दा लो।
उसको रिप्लेस करना है, उसकी ज़रूरत को रिप्लेस करना शायद मुश्किल है, नामुमकिन है।
वो तो एक देखिए, जिस चीज का आकर्षण होता है वो आकर्षण खत्म होना इतने जल्दी हो सकता। और आप ये देखिए ना, पारिवारिक माहौल में लोग फिल्म को देखते हैं, बिल्कुल पूरा परिवार जाता है।
जी।
मोबाइल एकल व्यक्ति देखता है, अकेले देखता है ज्यादातर, तो वो समूह का मामला है। आप जैसे मंदिर है या मस्जिद है, वहां समूह जाता है ना, इसी तरह ये मनोरंजन का, हम तो कहते हैं मनोरंजन का जो टॉकीज जो है केंद्र है, मुख्य केंद्र है, वहाँ जो समूह के साथ आदमी जाता है, पारिवारिक फिल्म राजश्री तो देखने जाएगा समूह के साथ, अच्छी फिल्में देखने लोग जाते रहेंगे, उसे कोई नहीं रोक सकता, ये मेरा मानना है।
जी।
और बाकी जो सिनेमा सिमट के जो सिनेमा मोबाइल वाला आ रहा है वो लोग अकेले ही देखेंगे, और समूह का सिनेमा तो सिनेमा घरों में ही देखा जाएगा।
एक इसके बाद मैं एक आखिरी सवाल करना चाहूंगा इस कन्वर्सेशन का, थोड़ा सा राजनीतिक पृष्ठभूमि। आप क्षेत्र के एक जाने माने और आपकी जो राय है वो कहीं ना कहीं वैल्यू। bundelkhand, क्या आपको ऐसा लगता है कि bundelkhand क्षेत्र अलग पृथक राज्य बनाया जाए तब उस कलाकारों की तरक्की, वहाँ के व्यापारियों की तरक्की, वहाँ के जो आम इंसान है वहाँ की तरक्की, अगर पृथक राज्य बनाया जाए और अलग से फोकस करके सारी चीजों पर ध्यान दिया जाए तो शायद वहाँ के क्षेत्र की तरक्की लिखी है।
अभी पिछले दिनों मैं एक सेमिनार में गया था, वहाँ एक बहुत वरिष्ठ अधिकारी आए थे। हमारे देश में जो है अन्य देशों की अपेक्षा सांसदों की संख्या बहुत कम है। उसी प्रकार क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश या madhya pradesh को देखा जाए तो भौगोलिक स्थिति अलग अलग है। तो bundelkhand का जो क्षेत्र है, जो पहले आदरणीय राजा भाई काफी लंबे समय से आंदोलन चला रहे हैं और अभी भी उनका प्रयास चल रहा है, क्योंकि क्या ज्यादा ध्यान दे पाना बड़ा मुश्किल होता है। तो जो bundelkhand है, चाहे यूपी का हो चाहे एमपी का bundelkhand हो, जब हम देखते हैं तो क्या देखिए मुख्यालय जैसे लखनऊ है, एक क्षेत्र का मोह होता है, हर किसी को क्षेत्र के प्रति लगाव होता है कि मेरे क्षेत्र का डेवलपमेंट हो, मेरे क्षेत्र का विकास हो। तो इस क्षेत्र को करने के लिए अगर ये पृथक bundelkhand बनाया जाएगा तो यहाँ का जो कल्चर है
बिल्कुल। जी।
वो भी शिक्षित होगा और यहाँ के जो लोग हैं वो भी आगे बढ़ेंगे। तो इसके लिए जरूरी है कि जो आदरणीय राजा भाई जो मूवमेंट लेके पृथक राज्य आंदोलन का चले हैं और हम लोग उनके साथ रहे हैं, शुरू से ही मैं उनकी पदयात्रा में भी साथ रहा हूँ।
बिल्कुल।
और छोटे राज्य का जो कंसेप्ट है वो सही है और बनना भी चाहिए हमारा bundelkhand राज्य, क्योंकि विकास तभी होगा। यहाँ
बिल्कुल।
सहेजना बहुत जरूरी है और संरक्षित करना है। और आपको बताएं, अभी गुठली में भी बुंदेली भाषा का ही प्रयोग किया गया फिल्म में, उसमें एज ए एक्सपर्ट भी मुझे बुलाया गया था। भाई प्रवीण चंद्रा जो कोच के हैं बुंदेलखंड के, उन्होंने बुलाया था और वो लैंग्वेज एक्सपर्ट डायरेक्टर के रूप में इस फिल्म से जुड़े हुए थे।
जी।
तो मेरा तो मानना है कि बनना चाहिए और ये जरूरी है कि यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं इस मुद्दे को उठाएं और पृथक राज्य बनाएं, तभी विकास संभव भी है।
बिल्कुल बिल्कुल, troopel Bundelkhand ध्येय के साथ हुआ है कि लोगों को, जन जन को इस आंदोलन के साथ जोड़ें कि पृथक बुंदेलखंड बनाया जाए और यहाँ की एक अलग पहचान, जो अलग सांस्कृतिक धरोहरें हैं उनको बचा के रखा जाए और इंटरनेशनल पहचान दिलाई जाए। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती समय निकाला और बुंदेलखंड troopel के साथ जुड़े। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और इसी तरह आप बुंदेलखंड के कलाकारों को और यहाँ के आसपास के परिवेश को अपने चैनल के माध्यम से दिखाते रहें और जन जागृति लाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत हृदय से आप नमस्कार।